जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरों में। पहली अपडेट में जानेंगे ग्यारह दिन की पुलिस हिरासत में भेजे गए मणिपुर घटना के सभी चार आरोपी, आठ और आरोपियों की हुई पहचान। उधर भाजपा नेताओं के घरों का घेराव करेगी mamta banarjee की पार्टी, कोलकाता से लेकर दिल्ली तक आंदोलन का किया ऐलान। उधर india गठबंधन का बड़ा फैसला, अगले हफ्ते मणिपुर जा सकते हैं विपक्षी दलों के नेता। तो वहीं मध्य प्रदेश के ग्वालियर में जमकर गरजी प्रियंका गांधी, बोली भाजपा जाने वाली है और Congress आने वाली है। उधर सीमा हैदर ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से लगाई मदद की गुहार, यूपी पुलिस की जांच के बीच भेजी गई दया याचिका। तो वहीं बंगाल में मणिपुर जैसी शर्मनाक घटना, हावड़ा में एक महिला को निर्वस्त्र करके घुमाया, mamta banarjee की पार्टी पर लगे आरोप। उधर राजस्थान से लेकर मणिपुर तक हिली धरती, भूकंप के झटकों से मचा हड़कंप, घरों से बाहर भागे लोग। उधर नौ राज्यों में भारी बारिश की कड़ी चेतावनी, मुंबई में मेट्रो स्टेशन और स्कूल किए गए बंद। और भी बड़ी खबरों को जानेंगे विस्तार से, लेकिन उससे पहले यदि आप भी मानते हैं कि देश की जनता बदलाव चाहती है तो इस वीडियो को लाइक कर चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखें जय हिंद। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि मणिपुर में महिलाओं को निर्वस्त्र घुमाने के चार आरोपियों को ग्यारह दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया। पुलिस ने गुरुवार को आरोपियों को गिरफ्तार किया था। समाचार एजेंसी ए एन आई ने मणिपुर पुलिस के हवाले से बताया कि सभी चार आरोपियों को ग्यारह दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि अभी और भी गिरफ्तारियां होनी बाकी हैं, क्योंकि जांच टीम ने कम से कम आठ और लोगों की पहचान की है जो घटना में शामिल थे। आपको बता दें कि फिलहाल चार आरोपियों को ग्यारह दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। और बड़ी खबर, भाजपा नेताओं के घरों का घेराव करेगी mamta banarjee की पार्टी, कोलकाता से दिल्ली तक आंदोलन का कर दिया ऐलान। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamta banarjee ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर हमला बोला। उन्होंने कहा कि अगर मोदी सरकार सत्ता में वापस लौटती है तो भारत में लोकतंत्र खत्म हो जाएगा। वहीं mamta banarjee ने विपक्ष के संयुक्त गठबंधन में शामिल होने को लेकर कहा कि उन्हें कोई भी पद नहीं चाहिए, वो बस इतना चाहती हैं कि भाजपा के शासन का अंत हो जाए। mamta banarjee पश्चिम बंगाल में टी एम सी के वार्षिक शहीद दिवस कार्यक्रम के मौके पर कोलकाता में बोल रही थी। इस दौरान mamta banarjee ने मणिपुर को लेकर भी सवाल उठाए। mamta banarjee ने कहा कि भाजपा ने बंगाल में कई टीमें भेजी, लेकिन मणिपुर के लिए कोई भी केंद्रीय टीम नहीं भेजी गई। उन्होंने कहा कि मैं प्रधानमंत्री मोदी से ये पूछना चाहती हूं कि मणिपुर की घटना से आपको जरा सा भी दुख हुआ या नहीं। आप पश्चिम बंगाल की तरफ उंगली उठाते हैं, लेकिन क्या आपको माताओं और बहनों से प्यार नहीं है? आखिर कब तक लड़कियां जलाई जाती रहेंगी और कब तक दलितों और अल्पसंख्यकों की हत्या होती रहेगी? पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamta banarjee ने कहा कि हम मणिपुर को छोड़ेंगे नहीं, उत्तर पूर्व की बहनें हमारी भी बहनें हैं। मुख्यमंत्री mamta banarjee ने भाजपा पर हमला बोलते हुए कहा कि आपने बेटी बचाओ का नारा दिया, आज आपका नारा कहां है? उन्होंने कहा कि हमारी पूरी सहानुभूति मणिपुर के लोगों के साथ है। mamta banarjee ने आगे कहा कि आज मणिपुर जल रहा है, पूरा देश जल रहा है। बिल्किस बानो केस में आरोपियों को जेल से छोड़ दिया गया। महिला पहलवानों के मामले में बृजभूषण सिंह को भी बेल मिल गई। उन्होंने कहा कि देश की महिलाएं आने वाले चुनाव में आपको देश की राजनीति से उखाड़ फेंकेंगी। इस दौरान mamta banarjee के भतीजे और टी एम सी सांसद अभिषेक बनर्जी ने पांच अगस्त को भाजपा नेताओं के घरों को घेरने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि इस दिन हम सभी भाजपा नेताओं के घरों का घेराव करेंगे। और बड़ी खबर, india गठबंधन ने लिया बड़ा फैसला, अगले हफ्ते मणिपुर जा सकते हैं विपक्षी दलों के नेता। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि मणिपुर में हिंसा के बीच विपक्षी सरकार पर हमलावर है। इसी बीच सूत्रों ने बताया कि विपक्षी गठबंधन india के नेता अगले हफ्ते के अंत में मणिपुर जा सकते हैं। सोमवार सुबह संसद में विपक्षी दलों की बैठक में तारीख पर आखिरी फैसला लिया जा सकता है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamta banarjee भी मणिपुर जाने का संकेत दे चुकी हैं। मुख्यमंत्री mamta banarjee राज्य का दौरा करने को लेकर अन्य राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बातचीत कर रही हैं। सूत्रों के मुताबिक उन्होंने शुक्रवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal से भी मणिपुर जाने को लेकर बात की है। माना जा रहा है कि संसद में सोमवार को विपक्षी दलों की बैठक में मणिपुर जाने की तारीख को लेकर फैसला हो जाएगा। आपको बता दें कि फिलहाल मणिपुर में जारी हिंसा के बीच विपक्षी गठबंधन india के नेता मणिपुर के दौरे पर जा सकते हैं। अगली बड़ी खबर, मध्य प्रदेश के ग्वालियर में जमकर गरजी प्रियंका गांधी, बोली भाजपा जाने वाली है और Congress पार्टी आने वाली है। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि Congress महासचिव प्रियंका गांधी ने ग्वालियर में हुंकार भरी है। उन्होंने ऐलान कर दिया है कि भाजपा जाने वाली है और Congress आने वाली है। शिवराज सिंह चौहान और ज्योतिरादित्य सिंधिया को प्रियंका गांधी ने जमकर घेरा। उन्होंने पटवारी भर्ती परीक्षा में हुए घोटाले का मुद्दा भी उठाया। प्रियंका गांधी ने कहा कि सत्ता की फितरत है, जैसे इंसान के हाथ में होती है वैसा ही स्वभाव होता है। सत्ता को गलत इंसान के हाथ में दे दो तो इसी तरीके की लूट मचेगी जो आपके प्रदेश में हो रही है। प्रियंका गांधी ने कहा कि अत्याचार उन्हीं पर होते हैं जो कमजोर होते हैं। आदिवासियों के साथ में कैसे अत्याचार किए जा रहे हैं, दलितों पर भी अत्याचार हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि अखबारों में बड़े बड़े विज्ञापन हैं और दूसरी तरफ खबरें भी हैं। सबसे ज्यादा विवेक जनता में होता है, जनता कभी गलत निर्णय नहीं लेती। प्रियंका गांधी ने कहा कि अगले पांच सालों में क्या आप यही चाहते हैं जो इन पांच सालों में हुआ है? जिनके पास सत्ता है, जो आप पर राज कर रहे हैं, घोटाले पर घोटाले करके कमा रहे हैं, इनके बड़े बड़े आलीशान महल हैं, लेकिन आपके पास में एक पाई नहीं बचती क्योंकि आप जागरूक नहीं हैं, आपकी जागरूकता में कमी है। प्रियंका गांधी ने कहा कि आप नेताओं से सही से सवाल नहीं करते, आप क्यों नहीं पूछते कि बाईस हजार घोषणाएं की गई, इनमें से दो हजार भी पूरी नहीं हुई। प्रियंका गांधी ने कहा कि Congress आपके लिए कुछ वादे और कुछ गारंटी लेकर आई है। हमारी जहां पर सरकार है वहां हमने जो गारंटियां दी वो निभाई हैं। चाहे आप कर्नाटक, राजस्थान में देखें, जो वादे किए थे वो निभाए जा रहे हैं। राजस्थान, छत्तीसगढ़, हिमाचल में पुरानी पेंशन स्कीम लागू है। जब आप सरकारी नौकरी लेने जाते हैं तो इसकी सबसे बड़ी बात क्या होती है? जीवन के लिए सुरक्षा और आपको पेंशन मिलेगी। प्रियंका गांधी ने कहा कि लेकिन सरकारी कर्मचारियों को आज पेंशन नहीं मिलती। जहां पर Congress की सरकार है वहां पर पुरानी पेंशन लागू है, पुरानी पेंशन यहां भी लागू होगी। उन्होंने कहा कि मेरी बहनों के खाते में सीधे पंद्रह सौ रुपए डाले जाएंगे, गैस का सिलेंडर मात्र पांच सौ रुपए में दिया जाएगा। प्रियंका गांधी ने कहा कि सौ यूनिट बिजली फ्री में मिलेगी, दो सौ यूनिट बिजली आधे दाम पर मिलेगी। प्रियंका गांधी ने ऐलान कर दिया है कि Congress पार्टी की सरकार बनते ही किसानों की कर्ज माफी का काम पूरा कर दिया जाएगा। और बड़ी खबर, सीमा हैदर ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से लगाई मदद की गुहार, यूपी पुलिस की जांच के बीच भेजी गई दया याचिका। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि पाकिस्तान से आई सीमा हैदर को लेकर रोजाना हो रहे नए खुलासों के बाद उसने अब राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मदद की गुहार लगाई है। सीमा हैदर की तरफ से राष्ट्रपति भवन को दया याचिका भेजी गई है। दया याचिका के साथ जो हल्फनामा लगाया गया है उस पर सीमा हैदर का ही नाम लिखा गया है। साथ ही इसमें ग्रेटर नोएडा का पता लिखा हुआ है। हल्फनामे में बताया गया है कि वो इस केस से जुड़े तमाम पहलुओं से वाकिफ है और लिखी गई हर लाइन पर उसकी सहमति ली गई है। उत्तर प्रदेश ए टी एस की तरफ से सीमा हैदर से दो दिन तक लगातार पूछताछ की गई थी, जिसके बाद अब सीमा हैदर पर एक बार फिर गिरफ्तारी की तलवार लटक सकती है। ए टी एस ने सीमा हैदर से पाकिस्तानी सेना और I S I से रिश्तों को लेकर सवाल किए थे, जिसके बाद उसने कहा था कि वो I S I का नाम तक नहीं जानती है। इस पूरी प्रक्रिया के बीच सीमा हैदर की तरफ से अब राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपनी याचिका भेजी गई है। उत्तर प्रदेश पुलिस के अधिकारियों ने बताया कि सीमा हैदर से अब तक जो पूछताछ की गई है उसके आधार पर यह बिल्कुल नहीं कहा जा सकता कि वो पाकिस्तानी जासूस है। हालांकि कुछ सवालों के जवाब से ए टी एस संतुष्ट नहीं है, जिसके बाद सीमा से आगे भी पूछताछ की जा सकती है। सीमा के अलावा उसके प्रेमी सचिन से भी पूछताछ हो चुकी है। यह भी कहा जा रहा है कि सीमा को जल्द ही पाकिस्तान डिपोर्ट किया जा सकता है, जो कि वो बिल्कुल भी नहीं चाहती है। सीमा का कहना है कि अगर उसे पाकिस्तान भेजा गया तो वो जिंदा नहीं बचेगी। सीमा हैदर और सचिन की शादी की एक तस्वीर भी अब सामने आ गई है, जिसमें दोनों के गले में वरमाला नजर आ रही है। दोनों ने नेपाल के एक मंदिर में शादी रचाई थी, जिसके बाद दोनों भारत आ गए। आपको बता दें कि फिलहाल सीमा हैदर ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को गुहार लगाई है और मदद के लिए दया याचिका भेजी है। और बड़ी खबर, अब बंगाल में भी मणिपुर जैसी शर्मनाक घटना, हावड़ा में महिला को निर्वस्त्र करके घुमाया, mamta banarjee की पार्टी पर लगे आरोप। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में भी मणिपुर जैसी एक शर्मनाक घटना सामने आई है। अब पश्चिम बंगाल के हावड़ा में महिला के साथ में हिंसा और निर्वस्त्र घुमाने का मामला सामने आया है। एक ग्राम पंचायत की महिला प्रत्याशी ने सत्तारूढ़ तृणमूल Congress के कार्यकर्ताओं पर छेड़छाड़ और शारीरिक रूप से प्रताड़ित करने का आरोप लगाया। ये घटना बीते आठ जुलाई की बताई जा रही है, जिस दिन राज्य में पंचायत चुनाव का मतदान हुआ था। महिला प्रत्याशी का आरोप है कि तृणमूल Congress के कार्यकर्ताओं ने उसे निर्वस्त्र करके पूरे गांव में घुमाया। ये घटना हावड़ा जिले के पांचला इलाके की है। मामले में पांचला थाने में मामला दर्ज किया गया है। महिला ने अपनी शिकायत में कहा कि उसे तृणमूल Congress के लगभग चालीस से पचास उपद्रवियों ने मारा पीटा, छेड़छाड़ की और पूरे गांव में निर्वस्त्र करके घुमाया। इधर इस घटना के सामने आने के बाद भाजपा के I T cell के प्रमुख व पश्चिम बंगाल भाजपा के सह प्रभारी अमित मालवीय ने मुख्यमंत्री mamta banarjee पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि mamta banarjee को क्या कोई शर्म नहीं है? आपके राज्य सचिवालय से कुछ ही दूरी पर यह घटना हुई है। आप एक विफल मुख्यमंत्री हैं और आपको अपने बंगाल पर ध्यान देना चाहिए।
अगली बड़ी खबर, राजस्थान से मणिपुर तक हिली धरती। जयपुर में एक घंटे में तीन भूकंप के झटकों से मचा हड़कंप, घरों से बाहर भागे लोग। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि राजस्थान से लेकर मणिपुर तक शुक्रवार तड़के भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। एक ओर जहां पर राजस्थान में भूकंप के बार बार झटके महसूस किए गए, तो वहीं मणिपुर में भी भूकंप से धरती हिल गई। राजस्थान की राजधानी जयपुर में एक घंटे में तीन बार धरती हिली और भूकंप के झटकों से सहमे लोग घरों से बाहर निकलते दिखे। जयपुर समेत आसपास के इलाकों में भूकंप के ताबड़तोड़ झटकों से पूरा शहर सहम गया और लोग घरों से बाहर निकलकर सड़कों पर भागते नजर आए। अगली बड़ी खबर, Aam aadmi party ने दोहराई प्रधानमंत्री nerendra modi की पुरानी मांग। राघव चड्ढा बोले, मणिपुर में लगाया जाए राष्ट्रपति शासन। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि Aam aadmi party के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा ने मणिपुर हिंसा और महिलाओं को निर्वस्त्र घुमाने को लेकर मचे सियासी बवाल के बीच कहा कि हम मणिपुर में bjp सरकार को हटाने और राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग करते हैं, ठीक वैसे ही जैसे माननीय प्रधानमंत्री nerendra modi ने फरवरी दो हज़ार सत्रह में मणिपुर के संबंध में मांग की थी। Aam aadmi party सांसद राघव चड्ढा ने आगे कहा कि मणिपुर जल रहा है और भयानक वीडियो सामने आए हैं, सरकार को इस पर चर्चा करनी चाहिए, वो क्यों भाग रही है? डबल इंजन सरकार है, फिर भी राज्य में इतनी हिंसा हो रही है। वहीं मणिपुर इस देश का अभिन्न अंग है। उन्होंने कहा कि मणिपुर जल रहा है, वहां से हैवानियत भरी तस्वीरें और वीडियो सामने आ रही हैं। सरकार इस विषय पर बहस कराए, सरकार इस बहस से भाग क्यों रही है? मणिपुर और केंद्र में bjp की सरकार है, डबल इंजन की सरकार चल रही है, मगर सिर्फ डबल हैवानियत नजर आ रही है। और बड़ी खबर, प्रधानमंत्री nerendra modi पर जमकर बरसे संजय राउत, बोले मणिपुर सबल नहीं रहा और इन्हें विश्वगुरु बनना है। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि उद्धव ठाकरे गुट के नेता संजय राउत ने मणिपुर में बीते ढाई महीनों से जारी हिंसा को लेकर प्रधानमंत्री nerendra modi पर हमला बोला। उन्होंने शुक्रवार को कहा कि आप दुनिया भर की समस्याओं का समाधान करना चाहते हैं और आपके समर्थक विश्वगुरु कहते हैं, लेकिन मणिपुर जल रहा है। उन्होंने कहा कि पहले तो आपको मणिपुर में ही शांति कायम करनी चाहिए। संजय राउत ने कहा कि मणिपुर का मुद्दा बेहद गंभीर है, इस मसले पर ब्रिटिश संसद तक में चर्चा हुई है, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री इस पर संसद में चर्चा की परमिशन ही नहीं दे रहे। ये लोकतंत्र के लिए बेहद खतरनाक है। संजय राउत ने कहा कि मणिपुर पर चर्चा होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि ये एक सौ चालीस करोड़ भारतीयों के लिए चिंता की बात है। और ये बड़ी खबर, मणिपुर में पांच और महिलाओं के साथ हुई दरिंदगी, दस विधायकों ने लेटर लिखकर किया दावा, सी बी आई जांच की की मांग। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि मणिपुर में बीते दो महीने से ज्यादा वक्त से हिंसा का दौर जारी है। इस बीच दो महिलाओं की न्यूड परेड कराने का वीडियो सामने आने के बाद राज्य में फिर से तनाव बढ़ गया है। इस घटना पर पूरे देश में गुस्सा है और लोग एक्शन की मांग कर रहे हैं। इस बीच मणिपुर के दस विधायकों ने एक और चौंकाने वाला खुलासा किया है। इन विधायकों ने एक बयान जारी कर दावा किया है कि पांच और महिलाओं के साथ में ऐसी ही घटनाएं हुई हैं। इनमें से तीन महिलाएं ऐसी हैं जिनके साथ अलग अलग समय में रेप का भी दावा किया गया है। ये घटनाएं बीते ढाई महीने से जारी हिंसा के दौरान हुई हैं। आपको बता दें कि पुलिस के किसी भी वरिष्ठ अधिकारी ने विधायकों के इन दावों पर कोई भी टिप्पणी नहीं की है। विधायकों ने सरकार से मांग की है कि इन मामलों की जांच सी बी आई से कराई जानी चाहिए। इस बीच प्रदेश में वीडियो सामने आने के बाद नए सिरे से गुस्सा फूट पड़ा है। न्यूड परेड कराने के मुख्य आरोपी के घर को उपद्रवियों ने शुक्रवार को आग के हवाले कर दिया। सरकार ने राज्य में इंटरनेट पर पाबंदी लगा दी है ताकि किसी भी तरीके की गड़बड़ी को रोका जा सके। यही नहीं, केंद्र सरकार ने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इसका वीडियो शेयर करने पर भी रोक लगा दी है। और बड़ी खबर, Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने pm Modi पर बोला जबरदस्त हमला। बोले अगर प्रधानमंत्री मोदी मणिपुर पर गुस्सा होते तो अब तक उन्होंने मुख्यमंत्री को हटा दिया होता। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि मणिपुर हिंसा और दो महिलाओं को नग्न घुमाने के साथ उनका यौन उत्पीड़न करने के मामले पर संसद में हंगामा मचा हुआ है। इस बीच Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि अगर प्रधानमंत्री nerendra modi मणिपुर के हालात पर सच में गुस्सा है तो उन्हें मुख्यमंत्री एन बीरेन्द्र सिंह को पद से हटा देना चाहिए। मल्लिकार्जुन खड़गे ने शुक्रवार को कहा कि देश चाहता है कि मणिपुर के मुद्दे पर प्रधानमंत्री nerendra modi संसद में बयान दें। गौरतलब है कि संसद के मानसून सत्र से पहले मणिपुर हिंसा के मामले को लेकर केंद्र सरकार लगातार विपक्षी दलों के निशाने पर बनी हुई है। आपको बता दें कि Congress पार्टी की ओर से मणिपुर हिंसा पर दिए गए पीएम nerendra modi के बयान को बहुत छोटा और बहुत देरी से दिया गया बयान करार दिया है। इसके साथ ही Congress पार्टी ने एन बीरेन्द्र सिंह के इस्तीफे की भी मांग की है। अगली बड़ी खबर, हंगामे की भेंट चढ़ी संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही। सरकार बोली हम चर्चा को तैयार, लेकिन प्रधानमंत्री के बयान पर अड़ा विपक्ष। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि मणिपुर हिंसा और राज्य में दो महिलाओं को निर्वस्त्र घुमाने के मामले में संसद में मानसून सत्र के दौरान दोनों सदनों में लगातार दूसरे दिन भी जमकर हंगामा हुआ। इस कारण राज्यसभा की कार्यवाही आरंभ होने के कुछ ही देर बाद दोपहर दो बजकर तीस मिनट तक के लिए स्थगित कर दी गई। इसके बाद इसे सोमवार के ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया। वहीं लोकसभा की कार्यवाही भी सोमवार ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। इसको लेकर विपक्ष और केंद्र सरकार एक दूसरे पर हमला कर रहे हैं। एक तरफ विपक्ष मणिपुर के मामले पर प्रधानमंत्री nerendra modi के सदन के भीतर बयान देने पर अड़ा हुआ है, तो वहीं सरकार कह रही है कि विपक्ष सदन नहीं चलने दे रहा। और ये बड़ी खबर, गठबंधन में ही india नाम नहीं पचा पा रहे कई दल, बताया नया टोटका, चुनाव से पहले दिया बड़ा सुझाव। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि विपक्षी गठबंधन के india नाम को लेकर रार अब तक नहीं थमी है। अब खबर है कि गठबंधन के कुछ बड़े नेताओं ने नाम में बदलाव करा, साथ में कोई और शब्द जोड़ने का सुझाव दिया है। कहा जा रहा है कि इनमें बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड और लालू प्रसाद यादव की अगुवाई वाली राष्ट्रीय जनता दल शामिल है। हालांकि दोनों दलों ने आधिकारिक तौर पर इसे लेकर कुछ नहीं कहा है। एक मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार गुरुवार को jadu के राजीव रंजन सिंह, ललन सिंह और rjd के मनोज झा ने india के बाद फ्रंट शब्द जोड़ने का सुझाव दिया है। अगर इस पर सहमति बनी तो गठबंधन india फ्रंट कहलाएगा। खास बात है कि मानसून सत्र की कार्यवाही शुरू होने से पहले Congress अध्यक्ष mallikarjunkharge के कमरे में हुई बैठक में यह सुझाव रखा गया है। रिपोर्ट के अनुसार विपक्ष के ही एक नेता ने कहा कि नाम युवा और स्थिति बदल रही है, सुझाव यह है कि india के साथ में कोई शब्द और जोड़ा जाना चाहिए। यह हर राज्य में अलग भी हो सकता है, जैसे बंगाल में गठबंधन को india मोर्चा और तमिलनाडु में india अलायंस कहा जा सकता है। जनता को इसे समझने में आसानी होगी और कंफ्यूजन भी कम होगा। आपको बता दें कि फिलहाल india नाम को लेकर विपक्ष में ही सहमति नहीं बन पा रही है। इसको लेकर कई दलों ने आपत्ति जताई है और india के साथ कोई एक और नाम जोड़ने का सुझाव दिया है। अगली बड़ी खबर, नौ राज्यों में भारी बारिश की कड़ी चेतावनी, मुंबई में मेट्रो स्टेशन और स्कूल किए गए बंद। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और उड़ीसा सहित विभिन्न राज्यों में मध्यम से भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। महाराष्ट्र में भी बारिश का कहर जारी है। मुंबई में शुक्रवार को भारी बारिश के कारण यातायात बाधित रहा और मध्य और हार्बर लाइनों पर लोकल ट्रेन सेवाएं बाधित हुई। जल भराव के कारण अंधेरी सबवे को भी बंद कर दिया गया। इस बीच ठाणे कलेक्टर ने जिले के सभी स्कूल और जूनियर कॉलेज इक्कीस जुलाई को बंद रखने का आदेश दे दिया। अगली बड़ी खबर, अदालत ने ज्ञानवापी परिसर के सर्वे कराने की दे दी अनुमति, मुस्लिम पक्ष ने हाईकोर्ट जाने का कर दिया ऐलान। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में वाराणसी की अदालत की ओर से ज्ञानवापी परिसर के सर्वे की अनुमति दिए जाने पर मुस्लिम पक्ष ने कहा है कि वो आदेश पढ़ने के बाद हाईकोर्ट का रुख करेगा। तो वहीं हिंदू संगठनों ने अदालत के फैसले का स्वागत किया है। ये थी अब तक की बेहद बड़ी खबरें। रोजाना की ताजा खबरों को जानने और हमसे जुड़ने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और घंटी बटन भी दबा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।